Hello guys, welcome back to PrepKit YouTube channel. तो गाइस इस पर्टिकुलर वीडियो में हम बात करेंगे IIT JAM 2024 की कट ऑफ के बारे में। अब गाइस कट ऑफ को देख करके कुछ स्टूडेंट्स को ऐसा लग रहा है कभी रैंक दोबारा से रिवाइज तो नहीं होने वाली, जैसे लास्ट ईयर भी दो बार रैंक निकल के आई थी, तो क्या इस बार दोबारा से तो रैंक नहीं आने वाली? तो गाइस ऐसा नहीं होने वाला है, राइट। लास्ट ईयर क्या हुआ था कि उन्होंने बाय मिस्टेक ओल्ड आंसर की के अकॉर्डिंग मार्क्स दे दिए थे, राइट, एंड उसके अकॉर्डिंग फिर फर्स्ट टाइम रैंक आई थी एंड then फिर वो रैंक अपडेट हुई थी नए आंसर की के अकॉर्डिंग, ठीक है, जो लास्ट ईयर का था। इस साल ऐसा कुछ नहीं होने वाला। कट ऑफ चाहे से पिछली बार से कम आई है, जो काफी सारे स्टूडेंट्स को तंग कर रही है, क्योंकि जैम 2023 जो था वो थोड़ा सा डिफिकल्ट साइड के ऊपर था in comparison to JAM 2024। लेकिन जो कट ऑफ है वो कुछ और ही कह रही है, राइट। जो कट ऑफ है वो 2024 में कम मार्क्स के ऊपर है और 2023 में ज्यादा थी। तो क्या सच में 2024 का पेपर ज्यादा डिफिकल्ट था? तो इसका आंसर है नहीं, पेपर तो ईजी ही था गाइस 2023 के कंपैरिजन में, उससे डिफिकल्ट पेपर नहीं था। तो फिर कट ऑफ ऐसे क्यों आई है, तो उसी को हम यहाँ पर इस वीडियो में जान रहे होंगे। पहले थोड़ा सा एक बार कंपैरिजन कर लेते हैं, कट ऑफ का नहीं, हम रैंक वर्सेस मार्क्स का कंपैरिजन करते हैं एक बार जरा, ठीक है। और एक बार पहले कट ऑफ का भी डिफरेंस देख लो कि कट ऑफ का डिफरेंस कितना है, ठीक है। तो 2023 में गाइस जो नंबर ऑफ स्टूडेंट अपीयर हुए थे वो कितने थे, 12,350, और 2024 में गाइस जो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हैं वो थे 13,086। तो यानी कि नंबर ऑफ स्टूडेंट्स बढ़े हैं तो कट ऑफ भी बढ़नी चाहिए थी, क्योंकि भाई ज्यादा बच्चे हैं तो ज्यादा कंपटीशन, तो कट ऑफ भी हाई आनी चाहिए थी। लेकिन यहाँ तो उल्टा हो रहा है। जनरल के लिए 2023 में 21 पॉइंट समथिंग थी, लेकिन अभी 19.63 आई है, राइट। इसी तरह से ईडब्ल्यूएस के लिए 19.16 थी और 2024 में 17.66, ठीक है। और एससी एसटी पीडब्ल्यूडी के लिए 10.64 पहले थी और इस बार 9.81। तो गाइस कट ऑफ यहाँ पर कंप्लीट रियलिटी नहीं बता रही है, ठीक है। पेपर डिफिकल्ट नहीं था 2023 से, चाहे से यहाँ पर कट ऑफ जो है वो कम आई हो, लेकिन जो पेपर का लेवल था 2023 से इजी था। अब सुनो कि ऐसा कैसे मैं कह रहा हूं। पहले तो यार एक बार कुछ रैंक्स को एक बार कंपेयर करो मार्क्स के साथ। ये है 2023 के स्टूडेंट्स की रैंक वर्सेस मार्क और ये 2024 के रैंक वर्सेस मार्क्स। तो अगर गाइस अगर आप यहाँ पर बात करोगे 28 रैंक पे, मतलब जो मार्क्स थे यहाँ पर थे 59.33, और इधर एक बार जरा देखो यहाँ पर 16 के ऊपर है 71.33 और 18 रैंक के ऊपर है 70.33, ठीक है। तो इतने यहाँ पर मार्क्स आए हैं। अब तुम कहोगे यहाँ पर यार 28 रैंक है, यहाँ की भी 16 18 होनी चाहिए थी। तो गाइस मेरे पास स्टूडेंट 28 के आसपास कोई फिलहाल है नहीं, मेरे पास डायरेक्टली 16 18 then 42 and 43 है, ठीक है। तो बीच का नहीं है, लेकिन आगे वाले के ऊपर थोड़ा सा कंपेरिजन आपके लिए ज्यादा फिजिबल होगा, तो एक बार उनको देखते हैं। जैसे यहाँ पर रैंक 42 देखो, 2023 में जिसके रैंक 42 आई थी उसके मार्क्स से 50.67, और यहाँ पर 42 मार्क 42 रैंक कब है, 64 मार्क्स के ऊपर है। तो ये तो बिल्कुल सेम रैंक है ना, दिखाई दे रहा है मार्क्स का डिफरेंस, ठीक है। मार्क्स का डिफरेंस यहाँ पर दिखाई दे रहा है, कितने मार्क्स का डिफरेंस है यहाँ पर 50.55.67 है और यहाँ पर आपके पास 64 है।
ठीक है। तो लगभग मैं लगभग कह देता हूं इसको कि 8 मार्क का डिफरेंस है ये, राइट। तो ये अपने पास है। ऐसे आप कुछ और रैंक्स को भी कंपेयर कर सकते हो। थोड़ा सा आप नीचे जाओगे, जैसे यहाँ पर है 316 रैंक, 316 रैंक के ऊपर थे 40.66 और यहाँ पर है 314 रैंक जहां पर मार्क्स हैं 46। तो आप यहाँ पर भी देखोगे 6 मार्क्स का डिफरेंट है, मतलब 6 पूरा नहीं है, 5.33 मार्क्स का डिफरेंस है। तो यहाँ पर भी तुम्हें डिफरेंस दिखाई दे रहा होगा। तो 2024 में तुम लोगों को साफ साफ दिखाई दे रहा है कि जो सेम रैंक है लेकिन इधर मार्क्स ज्यादा है। तो यही चीज तुम्हें बता रही है कि जैम 2024 का पेपर इजी था 2023 के कंपैरिजन में। तो कट ऑफ को देख करके कहना बिल्कुल भी सही बात नहीं है कि 2024 का पेपर डिफिकल्ट था, पेपर इजी था उसके कंपैरिजन में। तो पहली चीज तो ये हो गया, और ये रहा उस चीज का प्रूफ, ठीक है, हवा में नहीं बोल रहा हूं, प्रूफ ये रहा तुम्हारे सामने, ठीक है, राइट। अब देखो आगे की बात करते हैं। अब फिर ये कट ऑफ क्यों आ गई ऐसी, क्या रीजन है? तो कैसे देखो दो रीजन हो सकते हैं। एक तो रीजन यही है कि कोविड के बैचेस हैं तो बेसिक जो कंसेप्ट है वो स्टूडेंट्स के काफी ज्यादा वीक हैं, एक रीजन तो ये है। साथ में एक चीज और भी अगर तुम देखोगे कि जो नंबर ऑफ सीट्स हैं सिर्फ आईआईटीज के अंदर ही इंक्रीज हो गई हैं। एनआईटीज का गाइस मैंने देखा नहीं है और आईआईटीज का मैंने सिर्फ एमएससी फिजिक्स का देखा है कि एमएससी फिजिक्स के अंदर कितनी सीट इंक्रीज हुई है। मे बी जो दूसरे कोर्सेज हैं जैसे आपकी मेडिकल फिजिक्स हो गया, ठीक है, एनवायरमेंटल साइंस हो गया, वहां पर भी कुछ सीट्स इंक्रीज हुई हो, मैंने उनके ऊपर ध्यान नहीं दिया है। यहाँ पर जो मैंने कंसिडर किया है वो सिर्फ एमएससी फिजिक्स वाले कोर्स कंसिडर किया है। जैसे आपका आईआईटी भिलाई है, यहाँ पर आपकी जो पहले नंबर ऑफ सीट्स थी, ये टोटल नंबर ऑफ सीट्स है गाइस, पहले 12 थी 2023 में, अब वो 20 हो गए, तो 8 सीट्स का इंक्रीमेंट यहाँ पर आया है। आईआईटी गांधीनगर में पहले सीट्स थी 40, अब वो 45 हो गई हैं। आईआईटी मंडी में पहले सीट्स थी ही नहीं, किसकी, इंटीग्रेटेड पीएचडी की। नॉर्मल एमएससी फिजिक्स थी वहां पर, लेकिन पहले इंटीग्रेटेड पीएचडी नहीं था, तो वो भी कोर्स आया, तो 12 सीट्स वहां पर बढ़ी है। ये सिर्फ आईआईटीज की बात की है। इसी तरह से एनआईटीज के अंदर भी नंबर ऑफ सीट्स बढ़ेंगी, ठीक है। तो इसी वजह से नंबर ऑफ स्टूडेंट्स अब उनको ज्यादा चाहिए, तो अगर नंबर ऑफ स्टूडेंट्स को ज्यादा चाहिए तो कट ऑफ को थोड़ा सा गिराया गया है ताकि नंबर ऑफ स्टूडेंट्स ज्यादा अप्लाई कर पाए। और एक चीज और, चाहे से आपकी कट ऑफ क्लियर हो जाती है उसका मतलब ये नहीं होता कि आपका एडमिशन हो जाएगा, ठीक है। तो अगर आप इस चीज को भी कंपेयर करो, जैसे लास्ट ईयर वाले स्टेट थे तुम्हारे पास, यहाँ पर लगभग जो एडमिशन होता है वो 700 समथिंग रैंक तक होता है आईआईटीज में फॉर जनरल रैंक, ठीक है। कभी कभी 820 तक भी चला जाता है, वो डिपेंड करता है कि कितने स्टूडेंट्स इंटरेस्टेड है आईआईटीज में, टीआईएफआर में या फिर उसमें, क्योंकि यार जो टॉप रैंकर्स होते हैं वहां पे ही चले जाते हैं ना, आईएससी में, टीआईएफआर में, आईजर्स में, तो उनके ऊपर भी चीजें डिपेंड करती हैं, ठीक है। लेकिन जनरल चलो मैं मान के चलता हूँ कि 750 तक आपका एडमिशन हो जाता है आईआईटीज में, लेकिन वो 820 तक भी जा सकता है जनरल रैंक के लिए। तो अगर आप यहाँ पर देखोगे तो जिनकी लगभग मार्क्स जो आए होंगे इनके बीच में रहे होंगे समथिंग समथिंग मैं कह सकता हूं कि 34 के आसपास मार्क्स रहे होंगे जिनका आईआईटी में एडमिशन हो गया होगा। और ऐसे यहाँ पर भी उसी तरह का आपको स्टेट दिखाई देगा। अब यहाँ पे गाइस मैं वो रैंक लेना भूल गया हूँ एक्चुअली, 700 के आसपास दोनों जगह पर थी, यहाँ पर भी स्टूडेंट्स थे, यहाँ पर भी स्टूडेंट्स थे, लेकिन मैं वो कंसिडर करना भूल गया हूँ, sorry my bad for that. लेकिन आप यहाँ पर अगर देखोगे तो इधर आपका जो है वो 34 मार्क्स के ऊपर लगभग हो रहा होगा। और यहाँ का भी मैं भी देख के बता देता हूँ कि किसी ना किसी स्टूडेंट को तो मिलेंगे, just let me check and मैं बताता हूँ आपको। तो गाइस आप यहाँ पर बीच में एक रैंक कंसिडर कर सकते हो 718, ठीक है, 718 यहाँ पर रैंक कंसिडर कर सकते हो आप लोग। 718 रैंक है एक स्टूडेंट की, और उसके जो मार्क्स हैं यहाँ पर, जो मार्क्स है 718 रैंक पे ऊपर गाइस वो है 37.33, ठीक है। तो यानी कि यहाँ तक आपका एडमिशन आराम से हो जाएगा, राइट। 750 तक भी हो जाएगा वैसे तो एडमिशन, 800 तक भी जा सकता है, वो डिपेंड करता है स्टूडेंट्स के इंटरेस्ट पे, ठीक है। लेकिन 750 तक आप थोड़ा सेफ साइड के ऊपर मानते हो, आगे थोड़ा सा हल्की सी अनसर्टेनिटी होती है, लेकिन एडमिशन 820 तक चांसेस हैं कि आईआईटी में आपका हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपका यहाँ पर रहता है। तो लगभग मैं कह सकता हूँ कि 36.5 तक आपका एडमिशन आराम से हो जाएगा, एंड मे बी 36 पे भी हो रहा हो, ठीक है, वो आप कुछ दिनों में पता चल ही जाएगा, ठीक है। तो यहाँ तक आपका एडमिशन हो जाता है आराम से, ठीक है। और यहाँ पर जो एडमिशन हुआ है वो 34 के ऊपर हो गया होगा मोस्ट प्रोबेबली, ठीक है। तो ये स्टेट गाइस इस तरह से हमारे कुछ रहते हैं एग्जाम्स में, ठीक है। तो कट ऑफ चाहे से कम आई हो, लेकिन पेपर इजी था, रीजन मैंने आप लोगों को यहाँ पर बता दिया है, ठीक है। और नंबर ऑफ स्टूडेंट्स जो अच्छी रैंक स्कोर करते हैं उन्हीं का एडमिशन होता है, तो कट ऑफ चाहे से कितनी कम जाते रहे कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। कट ऑफ का कोई लॉजिक नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पर किसी के 22 मार्क्स थे तो क्या उसका एडमिशन हो जाएगा क्या? तो ऐसे इस साल भी जिसके मार्क्स 22 हैं, 23 हैं या 20 हैं, एडमिशन नहीं होगा, चाहे कट ऑफ क्लियर होगी हो, आईआईटीज में एडमिशन नहीं ले पाओगे जनरल कैटेगरी से, ठीक है। तो मेन चीज तो रैंक ही होती है, ठीक है। तो कट ऑफ कुछ भी आते रहे, इट डजेंट मैटर, ठीक है। तो आपको अब यहाँ पर आइडिया लग गया होगा कि पेपर जो है 2024 का 2023 से डिफिकल्ट नहीं था। तो वैसे इस वीडियो के लिए सिर्फ इतना रखते हैं, तो आपको घबराने की नीड नहीं है। मोस्ट प्रोबेबली रिवाइज नहीं होगा क्योंकि मार्क्स आपके सही आए, जो आपकी लेटेस्ट आंसर की थी उसी के साथ आपके मार्क्स मैच कर रहे हैं, तो रैंक भी आपकी चेंज नहीं होगी, तो घबराने की नीड नहीं है। जो आपके रैंक और मार्क्स आ चुके हैं वो फाइनल है। तो गाइस इस वीडियो के लिए सिर्फ इतना रखते हैं, मिलते हैं जल्दी किसी और वीडियो में, अंटिल then bye.